नमस्कार दोस्तों, हमारे यूटूब चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हार्दिक स्वाकत है आज मैं आपके लिए एक महत्यपुंग टोपिक लेकर आया हूँ आपको स्वस्थ बनाने के विशे में, आपको बहुत सारी बिमारियों से बचाने के विशे में मौमोज खाने के विशे में, मौमोज खाने से हमारे सरीर को होते हैं इतने भारी नुकसान कि ये जानकर आपकी आँखें फटी की फटी रह जाएंगे दोस्तों, आज हम आपके लिए जो टोपिक लाई हैं वो मौमोज के बारे में हैं मुमोज खाने से होते हैं इतने सारे नुक्सान ये जानकर आप इसे खाना आज ही छोड़ देंगे कई बच्चों वे बड़ों को मुमोज इतने अच्छे लगते हैं कि वे एक साथ कई मुमोज खा जाते हैं परंतु वो लोग यह नहीं जानते कि मॉमोज खाने से कितने सारे नुक्सान होसकते हैं मॉमोज मैदे और सबजियों से बनाए जाते हैं जो खाने में तो बहुत ही स्वादिश्ट लगते हैं मगर इनके बहुत सारे नुक्सान होते हैं हमारे सरीर को मुमोज खाने के लिए मैदे की लोई बनाकर उसमें बारी कटी हुई सबज या भरकर बनाई जाती है ऐसे या तो स्टीम दे कर बनाय जाता है या फिर इने तेल में फ्राई करके बनाय जाता है और एक बात मेदे में फाइबर नहीं होता तो इस पर बेंजोईल परेकसाइड से ब्लीज किया जाता है ताकि ये सफेद और चमकदार बन सकें इस ब्लीज से हमारे सरीर को बहुत सारे नुकसान पहुंचते हैं तो अब हम आपको इस वीडियो में क्रेजी इंडिय की तरफ से बताते हैं मॉमोज खाने के भारी नुकसान मेदे में फाइबर नहीं होता वैसे भी मेदे से बने जादा चीज़ों को नहीं खाना चाहिए क्योंकि मेदे से बने मुमोज खाने से सिर्दर्द पेट की समस्या वैक कबज होसकती है और कई बार तो पेट में एसिडिटी वैज जलन की समस्या भी हो जाती है मुमोज खाने से गठिया रोग होने का डर बहुत अधिक रहता है क्योंकि इसको खाने से हमारा यूरीक एसिड बढ़ जाता है जिससे जोडों में दर्ध होने लगता है मौमुज खाने से दिल से समंदित बिमारियां भी हो जाती है क्योंकि इससे हमारे हर्दे में रक्त संचार सही रूप से नहीं हो बाता जिससे heart attack जैसी समस्षाइं पैदा होती है मौमोज को खाने से हमारी immunity power कम हो जाती है जिससे हम जल्दी जल्दी बीमार होने लगते हैं क्योंकि हमारी रोगों से लड़ने की शम्ता कम हो जाती है और सर्दी जुखाम वाइरल जैसे समस्षाइं हमें जल्दी ही आ जाती है मौमोज को जब steam दे कर या फिर fry किया जाता है तो इसमें से protein निकल जाता है और ये acidic बन जाता है जिससे हमारे सरीर की हडियां कमजोर होती है मेदे में high glycemic index पाया जाता है इसलिए मौमोज खाने से सरीर में सुखर लेवल जादा पड़ जाता है जिससे diabetes भी हो सकती है और कहीं बार तो ये कुल को सरीर में कहीं जमने लगता है तो देखा दोस्तो मौमोज खाना हमारी सरीर के लिए कितना अधिक नुकसान दाएक है तो दोस्तो आप भी मौमोज को छोड़ कर हल्दी सबजियों को खाना सुरू कीजिए और अपने स्वास्ते को अच्छा बनाईए तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छे लगे या इससे आपको कोई चानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वडियो को लाइक वे शेयर करना ना पूले इसके साथ साथ आप हमारी यूटूब चैनल क्रेजी इंडिया को सब्सक्राइब करना पूले क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरतस टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुख में बना सकते हैं और सुख में जीवन जी सकते हैं धन्यवाद दोस्तों